ये सबसे पहली चीज तो ये अच्छी है कि आज काफी डीटेल सुनवाई हुई है जाकि वेकेशन बेंच में देखें तो बहुत जल देल दी मैटर रैप अप हो रहा था आज करीब दो गूंटे तो अब तो अंदर कोड में मैटर चलता अर अलग भग तो अच्छा सिम्टम्स दिखता है और अगर आप देखें तो सीज़ाई साहब ने भी आज काफी बच्चों के हित में ही चीज़े बात की और ज्यादा कोशनिंग की उन्होंने अन्टीए से की ऐसा कैसे हुआ एक चीज जो और निकल के सामने आई है आज कि भले ही NTA और Solicitor General ये बात कह रहे थे कि पेपल लीक नहीं प्रूफ हो सकता है CGI साहब या CGI Bench काफी कन्विंस थे इस बात से कि पेपल लीक तो हुआ है बिकाज इतनी सारी नौई से इतनी सारा F.I.R. में चीज़े हैं अब वो ये डिटरमाइन करना चाहते हैं किस extent तक पेपल लीक हुआ है क्या वो लिम्टेड बच्चों में गया है या वो बहुत सारा जैसे आज कि टेक्नोलोजी कहाई जात उन्हें ने ये भी बोला क्या टेक्नोलोजी की help से paper काफी बच्चों में लीक हो गया अब वो ये डिटरमाइन करना चाहते हैं कि रिनीट की डिमांड थी काफी लोगों की काफी जारे प्रेटिशनस की रिनीट की डिमांड थी तो उसमें वो ये डिटरमाइन करना चाह रहे थे हैं कि रिनीट किन बच्चों का होना चाहिए क्या limited बच्चों में paper leak है या बहुत ज़्यादा बच्चों में leak है क्योंकि बारबा उन्होंने ये emphasize भी किया कि 24 लाग बच्चों की जिंदगी का सवाल है और इतनी जारे बच्चों का एक साथ reneet कराना logistically possible नहीं है practically possible नहीं है इतनी सारे बच्चों का mental status क्या होगा फिर से तैयारी कर पाए नहीं तो ओर और अभी ये समझ में आ रहा है कि एक तो उन्होंने time दिया है कि हमें timeline बताईए कि paper कब आप बनाते हैं कौन सी committee बनाती है दो sets of paper कैसे बनते हैं date कब वो जाते हैं press में किस press में जाते हैं उसका नाम नहीं बताईए उन्होंने का है वनना फिर तो अगले साल वां भी लग जाएगी फिर वहां से paper वापस किया Delhi आता है या sentence पे जाता है sentence पे कैसे जाता है वहां से banks पे कैसे जाता है states में फिर वहां से center पे chain of custody जो paper की है उसको उन्होंने का कि हमें देखना है ताकि हम data mining ये कर पाए कि paper leak जो हुआ है क्या वो morning में हुआ था पांच में के अगर morning में हुआ है तो किस time में हुआ है कितने time पहले हुआ है paper से अगर बहुत कम time पहले हुआ है तो chances कम है कि spread हुआ होगा और अगर थोड़ा ज़्यादा पहले हुआ है तो chances ज़्यादा spread हुआ होगा और उन्हें ये conclusive proof यही चाहिए कि paper कितने बच्चों में leak हुआ है पहुचा है कि नहीं बाकी एक और चीज बड़ी अच्छी बोली कि ऐसा हो कि 700 के उपर जो number है वहाँ पे number of students या percentile of students लास्ट यह से इस यह ज़्यादा बढ़ा हो जो कि actually है इस तरह की चीज उन्हें नहीं कहा कि आप determine करके देखिए कि आपके data के अंदर क्या-क्या red flags दिख रहे है जो हर साल नहीं होता है और यह भी कहा कि हो सके तो यह government मतलब आप खुद ना करके किसी और agency से करा है NTA खुद ना करे कोई और agency करे इस data को audit करे वहाँ से रिरगलाइटीज मिले अभी तो इन्होंने यह बोला Wednesday तक का time दिया है कि यह सारे चीज़े सब्मिट करें फित हजडे को उस पर सुनवाई करेंगे और ओर ऐसा लगा कि CJI साब ने काफी बच्चों की बात सुनी सब्मिट कोट में यह भी कहा चीज़ेस्टिस के अगर बात की जाए कि उन्होंने कहा कि 24 लाग चात्रों के प्रभशन सवाल है इसका कारण यह रहा क्योंकि 2015-16 का जो मैटर है जहां पर री-टेस्ट हुआ है आई-प्यम्ट में वहाँ पर यह लिखा गया था माने कोट के जज्जमेंट में कि सिस्टेमाटिक फेलियर था तो सिस्टेमाटिक फेलियर के अंदर जब होता है तो उसके अंदर री-टेस्ट आपको कराना पड़ सकता है तो यह डिटरमाइन करना चाहते है कि सिस्टेमाटिक फेलियर है या कुछ लोगों की मैल प्रैक्टिसे के अंदर इन्वाल्ड है जैसे बिहार पुलिस की जब आप F.I.R. की कॉपी पढ़ेंगे इटेल में मैंने कई बापड़ी उसमें अंदर लिखा हुआ है कि कुछ N.T.A. के ऑफिशल भी इन्वाल्ड थे विच मीन सिस्टेमाटिक फेलियर इसलिए शायद वो पुरी कस्टेडी ऑफ पेपर जानना चाहते है कहां से कहां गया कि इसके अंदर सिस्टेमाटिक फेलियर है की नहीं है इसके सिवा गोधरा वाले मुद्दे पे पी काफी देर चर्चा हुई है सभी मुद्दों को दो गंडे तक डीटेल में सुना गया है इतने समय में इतना ही सुन सकते थे तो डीटेल में गोधराला मुद्दा भी सुना गया है बिहार का मुद्धा भी सुना गया है, इवन ग्रेस नंबर का मुद्धा भी डिटेल में सुना गया है, एक सेंटर से छे बच्चे कहें, 720 ला सकते हैं, ये भी सुना गया है, तो हाँ, अब 24 लाग बच्चों के जिन्दगी यहां पे दाओं पे लगी, इसलिए सिजाई ने का है कि एक बार में ये नहीं बोल सकते हैं, जो और इनीट कल लो, और उनने का ये कहना भी सही नहीं होगा, अगर ये एक दो, चार, पांच है, तो उसके लिए पूरी बच्चों को एफेक्ट नहीं कर सकते हैं, पर अगर ये नंबर लंबा है, जैसे आपने बोला, किस मोर में इसके बार में काफी देर बात हुई, क्योंकि दो गंटा बात हुए तो कुछ चीज है, माक में चल लगी, आप तो जज्जमेंट लेना तो गंटा पूरा सुन रहा था, बैठा था, एक बड़ा अच्छा चीज उनने ये भी बोला, कि जो आप पेपर डिस्रिब्यूट करत है, अगर एलेक्राणिक ट्रैवल करता है, तो उन्होंने कहा कि हमारे पास इतनी अच्छे एजनसी है, हमारे पास इतनी स्ट्रॉंग साइबर एजनसी है, तो वहां समय ये पता लगा है, कि जिस ताइम पेपर डिस्ट्रिब्यूट हो रहा था, वहां तो कोई चांस थी, ए कितने सेंटर्स हैं, और वहां पेपर कैसे पहुचता है, क्या वहां पेपर डिजिटली पहुचता है, अगर डिजिटली पहुचता है, तो लीग होने के चांसे क्या हो सकते है, तो उन्होंने ये भी बात की, कि हम एक कोई टेक्नॉलोजी सेक्टर लगाएं, कोई साइबर किस तरह से हम साइबर सेक्यूरिटी लगा है और पता करें कि पेपर कहीं दिश्टी तो लीक नहीं हुआ है। कि यह बोलने की जरवत भी नहीं है कि यह सबसे प्रिस्टीज वन आफ दी मोस्ट प्रिस्टीजियस एक्जाम है भारत का नीट का एक्जाम और इसके अंदर किसी भी तरह की नहीं हो रही है तो दिक्कत है। favor में होगा और वो justice होगी पर हाँ ऐसे में यह है कि बैसे फैसलों में फैसले आ सकते हैं नहाए ना बहुत मुश्किल है रिनीट होता है तो भी बहुत बड़ी दिक्कत है बहुत से बच्चों के लिए जोने ने अच्छा कमिटी बना जाए बड़ अभी तो CBI से ही माँगी है इसेंट रिपोर्ट और इसाई डेटा माँगी है बाते की है और जिस तरह समय दिया है इस मैटर को लगबग दो घंटे तक सुनवाई चलती रही बहुत डीटेल में सुना काफी पैटिशनर्स की बाते सुनी डीटेल में मुद्दा सुना NTA से बहुत सारे कॉश्चंस किये एक एक कॉश्चं करके जानना चाह रहे थे वो डीटेल में क्या हुआ है और देखा जाये तो भले ही Solicitor General और NTA ही इस बात कह रहे थे एकसेप्ट करें ऐसा हुआ है पर अब उनको ये भी चिंता है कि अगर पेपर लीक हुआ है तो उसका extent क्या है उसका form क्या था किस तरह से लीक हुआ है कितने बच्चों तक पहुचा था पेपर और उसकी timing क्या है इसके लिए उनने देखा NTA से सवाल पूचा कि पेपर कौन बनाता है पेपर छपने कहा जाता है कब जाता है कहा जाता है उनने ने का मत बताना बनना अगले साल भी लग जाएगी कब जाता है वहाँ से वापस के डेली आता है फिर वहाँ से वो कैसे स्टेट स्टेट ट्रावल करता है कैसे बैंक में जाता है कैसे सेंटर यानि चेन ओफ कस्टिडी जो है पूरे पेपर की वो जानना चाहते है ताकि उससे वो डिटरमाइन कर सकी कि क्या वहाँ पे कहीं ब्रीच हुआ है क्या कोई systematic failure है जिसकी बात है काफी देर आज कोड में हुई कि systematic failure है इस process के अंदर तो इसके बारे भी CGI साब जानना चाहते है कि कोई systematic failure हुआ है इसके अंदर एक और बड़ा अच्छा question होने ने पूछा जो out of the box हो गया हम सब के लिए इन्टिये क्लेवी और petitionals क्लेवी कि ये बाहर कहा कहा एक्जाम होते है इंडिया के बाहर और वहाँ paper क्या digitally जाता है या वहाँ hard copies जाती है और digitally जाता है तो हम ऐसा कर सकते हैं कि भारत में technology बहुत strong है हमारी हम cyber security लगा के पता करें कि कहीं ऐसा तो नहीं digital format से paper leak हुआ हो पेपल लीग की timing के around बहुत जादा उन्होंने concern दिखाया है कि पेपल लीग कब हुआ है एक रात पहले हुआ है अब पेपल से कुछ घंटों पहले हुआ है उनने का अगर दो चार बच्चों को गया है तो फिटे तो हम ऐसा action नहीं लेगी कि रिनीट करा दे हैं किनको लाब मिला किनको नहीं मिला उनने बोला between the tainted and untainted के बीच में अगर आप segregate कर पाओ तो ठीक है तब तो अगर आपने separate कर लिया कि किन बच्चों को overall इससे फाइदा मिला है beneficiary थे इस practices, malpractice के तो हम उनका reneat करा देंगे ऐसा कर देंगे पर अगर आप नहीं पता लगा पा रहे हो tainted और untainted के बीच में तो इसके बारे में फिसी जाही साब ने कहा कि फिर reneat की option है क्योंकि यही 2015 का judgment भी है कि अगर आप tainted and taten पे डिफरेंस नहीं पता लगा पा रहे हो तो आपको नहीं पता है कितने बच्चे बेनिफिशनी है उन्हें ने भी बोला एक भी बच्चा एंटर नहीं करना चाहिए जो मैंने प्रैक्टिस से कोच है क्योंकि यह बहुत प्रेस्टीजियस एक्जाम है आज NTA अंदर देखें तो यह भी नहीं मान रहे थे उन्होंने अज अंदर अभी नहीं माना कि बिहार में पेपल लीक है उन्होंने यह प्रूफ किया कि लेखें जो आर्टिकल आया था जिस निउस्पेपर को आप कोट कर रहे हैं वो ऑफिशल नहीं है और बिहार पुलिस नहीं बोला है पेपल लीक है तो उन्होंने तो अभी तक कहीं भी एक्सेप्ट नहीं किया पर आज देखें आप सुप्रिम कोट में सिजाई साब ने उनको यह बोला कि आप डिनायल मोड में अपना रहे हैं अब चीज़ों को आप एक्सेप्ट करें और हम सब इंप्रूब्मेंट की तरफ आगे बढ़ें तो इस बारे में मेरे सॉलिटी सुटे जनल को भी देखा उन्होंने भी कालना नहीं सर हम पूरा कंप्लाइ करना चाहते हैं हम भी उन बच्चों के लिए सोच रहे हैं अब सब काउंसलिंग स्टार्ट है मतलब उसमें काउंसलिंग के बाद फिर नहीं ऐसी कोई बात नहीं हुए काई रेड फ्लैक्स की भी बात की जिसमें टॉपर्स की भी चचचा की गई है क्या कहींगे सबसे पहले रेड फ्लैक्स निकालना स्टार्ट करते हैं कहां कहां है जैसे उनने का सबसे पहला रेड फ्लैक्स यह है कि पिछले चार साल में जो बच्चे 720 लाते थे दो तीन होते थे इस बार ऐसा देखा गया 720-720 लाने वाले बच्चे एक साथ 67 उसमेदे छे बच्चे एक ही सेंटर के हैं यह भी एक रेड फ्लैक्स दिखाई पड़ता है उनने का ऐसा रेड फ्लैक्स देखें ऐसा तो नहीं है कि जो परसेंटाइल ऑफ स्टुडेंट्स है जो जादा नंबर ला रहे हैं बलकिंग हैवी स्कोर पे तो नहीं है ऐसा तो नहीं कि किसी हैवी सकोर के उपर जादा बच्चे इस बार आ गए है आस कंपरेट टू लास्ट इर तो इस तरह के रेड फ्लैक्स तो नहीं है उन्होंने का कि आपके पास पूरा डेटा है पुरा आपके पास सारा डेटा है बच्चों का, उस पे आप एक cyber audit करिए, उस पे आप एक audit, audit वर नहीं बोला, उनोंने बोला कि आप उस डेटा को एक बर analyze करिए, और देखिए कि वहां और क्या-क्या red flag आपको मिल रहे हैं, किसी particular center से बच्चों के जादा number आ रहे हैं, in fact उन anomalies figure out करने कोशिश करिए, जिससे extent of leak पता चलेगा, extent of malpractices पता चलेगा, इसाथ बच्चों के बारे में जो बताया गया है, कि आप असे सुनतुष्ट हैं, कि वह अलग center से हैं, तो हमें कोई relation नहीं है, देखिए, उसके अंदर जब तक ये data सामने exact नहीं देते कि अलग center से ह कि ये बोल रहे हैं ऐसी चीज़, अब इसमें कहेंगे आप credibility पर question, credibility पहले भी उड़ चुका है, NTA बहुत बार अपनी चीज़े बोल के, फिर बात से पीछे हड़ चुका है, मुकर चुका है, तो जब तक अब data exact सामने नहीं आता कितने बच्चे कि center से हैं, तब तक इस पर belief करना मुश्किल है, क्या लगता है, से री नीट हो सकता है, संभावना है अगर गुरुवार को सुमाई होते हैं, जिस तरीके कि सवाल उठाएगे हैं आज, देख, अभी मुझे जो लगा, CGAI साब का जो, वहाँ पे जो behavior था, उससे मुझे लगा कि उनका ये सोचना है, कि उन बच्चों का री नीट करा देंगे, जिन बच्चों को beneficiary बने है, जिनको फाइदा मिला है PayPal League का, ये नहीं लगा कि उनको सब को मैं यहाँ पे री नीट करा हूँ सारे बच्चों, क्योंकि 24 लाग बच्चों को फिर से तयारी करना, और फिर से preparation करना, mental stress देना, उसके वो differentiate नहीं कर पा रहे हो between tainted and untainted, कितने बच्चों को लीकिए ये पता ही नहीं चल पा रहा है, मलब लगातार अगर NTA ये बोलतारा कि कुछ बच्चों को है, तो नहीं चलेगा, आपको exact proof करना पड़ेगा कितने बच्चों को फाइदा हुआ है, और फिर अगर वो नहीं कर